हेलो एवरीवन कैसे हैं आप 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 सब बहुत बढ़िया होंगे मैं हो जबल सक्सेन है और आज मैं आगे हूं सब टाटा मोटर्स महान नगर में और मेरे साथ बैठे नईम जी तो जैसा कि आप सब के कमेंट्स आ रहे थे कि अप टिगाउर की असेसरी के ओपर वीडियो द हुआ हुआ है वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब का बटन जरूर दबाएं और इस बेल आइकन को दबाने में भी बिल्कुल न शर्माएं ताकि जब भी मैं अप लोड करूँ वीडियो आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा टिग और की एक्सेसरीज के बारे में जो आप टिग और के किसी भी वेरियंट में लगवा सकते हैं और उनके प्राइसेज तो मेरी recently uploaded Nexon की एक्सेसरीज की वीडियो में आप लोगों के काफी कमेंट्स आए कि आप टिग और की एक्सेसरीज की वीडियो भी देखना चाहते हैं तो हाजिर है आपके सामने टिग और की एक्सेसरीज की वीडियो इस वीडियो में मैं आपको सारी accessories जो हैं TIGOR के X, Z variant की उपर place करके दिखाऊंगा जैसे कि मैंने आपको Nexon में दिखाया था कि आपको idea लग जाए कि आपको car accessories लगने के बाद कैसी दिखेगी वैसे अगर आप TIGOR का detail review वीडियो भी देखना चाहते हैं जो मैं बनाता हूँ तो मुझे आप बता सकते हैं comment section आपे के लिए खुला हुआ है तो आप comment कर सकते हैं तो मैं detailed वीडियो भी जल्दी ही बनाऊंगा और upload कर दूँगा अगर आप देखना चाहते हैं तो चलिए अब बात कर लेते हैं accessories के बारे में तो सबसे पहले बात करें कि आप front profile में क्या क्या accessories लगवा सकते हैं तो जो सबसे पहली accessory है वो है illuminated Tata का logo जिसमें light जलती है आप नीचे देख सकते हैं wires connection के लिए इसका price है 1590 रुपीज तो ये front grill में लग जाएगा Tata का illuminated logo अब next accessory जो आप लगवा सकते हैं वो है headlamp and tail lamp chrome kit तो ये आप garnishing लगवा सकते हैं अपनी headlamps के लिए जो आपकी front profile की look को enhance करेगा price के बारे में बात करें तो इसका price है 1,302 रुपीज तो ये आप देख सकते हैं headlamps चलिए अब बात कर लेते हैं next accessory के बारे में तो ये आप लगवा सकते हैं front bumper corner protectors total 4 का set आता है front and rear bumpers के लिए और इसकी price के बारे में बात करें तो 815 रुपीज के आप लगवा सकते हैं इसे अपने tigor पे अब next बात करें fog lamps के बारे में तो जो आप lower variants में लगवा सकते हैं तो ये same fog lamps हैं जो आपने Nexon की वीडियो में देखे थे तो इसका price भी आपको पता ही है इसका price है 12,348 रुपीज तो इसमें integrated daytime running lights भी मिलती हैं LED next accessory जो आप लगवा सकते हैं अपनी front profile की look को enhance करने के लिए वो है lower chrome garnishing तो ये आपके नीचे air dam में दो slat होता है उस पर लगवा सकते हैं chrome की garnishing इसका price है 1555 रुपीज तो ये तो बात हुई front profile में आप कौन-कौन सी accessories लगवा सकते हैं तो चलिए अब बात कर लेते हैं accessories के बारे में जो आप side में लगवा सकते हैं तो सबसे पहले लगवा सकते हैं आप door visor तो जो आपको rain water को गाड़ी के अंदर आने से बचाता है तो ये है door visor तो इसका price है 1800 रुपीज और next आप ये देख रहे हैं door handle chrome garnishing इनका price है 1290 रुपीज अब next बात करें side beading की तो ये आप side beading लगवा सकते हैं car की side profile को minor scratches वगवा से बचाने के लिए इसका price है 1211 रुपीज अब next मैं आपको दिखाता हूँ scuff plates टिग और की simple scuff plates का price है 1420 रुपीज illuminated scuff plate का भी option है तो ये आप देख सकते हैं scuff plates next wheel covers की बात करूँ तो आप टिग और में wheel covers 14 इंचिस के लगवा सकते हैं तो ये look आएगा आपके wheel का जब आप wheel covers लगवाते हैं lower variant में इसका price है 2374 रुपीज तो ये तो बात हुई external accessories के बारे में चलिए बात कर लेते हैं कुछ internal accessories के बारे में जो आप लगवा सकते हैं अपनी टिग और में तो ये आप देख रहे हैं driver side armrest price के बारे में बात करें तो इसका price है 5483 रुपीज sliding को option मिलता है और इसमें आपको थोड़ी बहुत space भी मिल जाएगी gadgets वगरा रखने के लिए तो ये है driver armrest जो आप टिग और में लगवा सकते हैं तो आप next बात करें head up display की जिए हैं तो क्यल comments आए थे कि मैं head up display की information आप चाहते हैं तो ये आप देख रहे हैं head up display जो आप किसी भी कार में लगवा सकते हैं price के बारे में बात करें तो इसका price है 13,500 रुपीज तो ये आपका main console unit तो ये head up display है जो information दिखाता है आपको windshield पे ये आप नीचे polybag में देख सकते हैं screen इसके अंदर screen मिलेगी आपको और नीचे cable connections तो ये तो बात हुई head up display की next ये आप देख रहे हैं seat covers तो इन दोनों seat covers का price है 7,500 रुपीज seat covers की वैसे काफी choices available हैं तो आप अपने according चूज़ कर सकते हैं हो सकता है camera justice ना अगर पा रहा हो तो आप personally खुद जाके देखके seat covers को चूज़ कर सकते हैं तो ये तो बात हुई seat covers की ये है टिगवर का body cover जिसका price है 2,420 रुपीज इसमें भी 2,3 options अविलेबल हैं body cover के तो आप अपने according चूज़ कर सकते हैं अब बात करें reverse parking sensors की तो इस वीडियो में आपको दो system दिखाऊंगा जो आप टिगवर में लगवा सकते हैं ये है पहला system जिसमें आपको एक 4 इंचिस की screen मिलेगी तो ये है screen जिसमें आपको display होगा camera और आपको camera खोल के दिखाएं तो इसमें आपको सिर्फ camera मिलता है और एक screen मिलती है तो ये है आप देख सकते है camera pricing के बारे में बात करें तो इसका price है 5,500 रुपीज तो ये है आप देख रहे हैं second system इसमें आपको camera के साथ सा sensors भी मिलते है तो ये आप देख सकते है second system इसमें भी आपको एक 4 इंचिस की screen मिलेगी ये screen और price के बारे में बात करें तो इसका price है 7,500 रुपीज निचे आप देख सकते हैं cable connections और connector slots तो इन में हमारे wires cut नहीं होते सीधा punch हो जाते है connections में ये आप देख रहे हैं sensors तो ये second system है जो आप अपने TIGOR में लगवाना चाहें तो लगवा सकते हैं अब next accessories के बारे में बात करें तो ये है dash cam जो मैंने आपको next one में भी दिखाया था तो आप किसी भी variant में लगवा सकते हैं dash cam को और ये काफी important accessory है जो आपको हर car में लगवाना चाहिए अगर आपके पास कोई भी car है तो price के बारे में बात करें तो affordable है 5000 रुपीज का आप लगवा सकते हैं इसे मैं भी सोच रहा हूँ लगवाने की तो जैसे कि आप सबको पता ही है अगर मिने लगवाया तो आपको जो detailed video मिल जाएगी और ये आप देख सकते हैं cable जो 12 volt का power socket आता है car में उसमें insert हो जाता है ये हैं god idols जो आप अपनी car के लिए ले सकते हैं तो चलिए बात कर लेते हैं कुछ basic accessories के बारे में जो इस video में आपको नहीं दिखा पाया तो अगर आप pillow बगरा लेना चाहते हैं long rides में तो pillow का price है 1,100 रुपीज तो long rides में आपको काफी अरायम दायक रह सकते हैं अब next बात करें 15 inches के alloy wheels की तो इसका एक का price है 6,903 रुपीज जो टिक और के top model में आता है वो वाला alloy wheel आप ले सकते हैं जिसमें single का ही price 6,900 रुपीज है illuminated scuff plates मिलती हैं आपको 1,950 रुपीज में carpet floor mat ले सकते हैं आप जिनका price है 1,610 रुपीज car perfume का price है 100 रुपीज वैसे आपको description में भी कुछ basic accessories के link मिल जाएंगे तो क्यासा लगा आपको मेरे वीडियो नीचे comment section में जरूर बताएं और अगर आप किसी और car की accessories के ओपर वीडियो चाहते हैं तो वो भी मुझे बता सकते हैं comment section पर यह Instagram का handle भी आ रहा होगा को महाँ पर मुझे direct message कर सकते हैं तो अगर आपके हैं कोई भी queries और Tata की accessories के ओपर तो sir की contact detail आपको description में मिल जाएंगी तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर end करते हैं और हाँ गाड़े चलाते हैं में seat belt और bike चलाते हैं में helmet लगाने में बिलकुल न शर्माएं यह आप ही की safety के लिए है तो इस वीडियो में बस यतना ही thank you क्या है आप है का घाप हुआ जाप है झालाते हैं